सल्मान खान के बॉडिगार्ड शेरा को हर कोई जानता है वो सल्लूम मिया के लिए करीब 20 साल से काम कर रही हैं वही हाली में शेरा ने एक इंटर्व्यू के दुरान कुछ ऐसा बोल दिया जिससे ये साबित होता है कि वो सल्मान से कितना प्यार करते हैं अब आप भी एही सोच रहे होंगे न कि आखिर ऐसा क्या कह दिया तो आपको बता दे उन्होंने कहा कि मैं अपनी आखिरी सांस तक सल्मान खान की सुरक्षा करता रहूँगा जब तक जिंदा हूँ भाई के साथ रहूँगा इतना ही नहीं आगे उन्होंने ये भी कहा मैं हमेशा लोगों से कहता हूँ कि मैं भाई के पीछे या उनके साथ नहीं रहता हूँ मैं हमेशा उनके आगे खड़ा होता हूँ जिससे हर खत्रे को पहले मैं फेस कर सको तो सुना आपने वैसे देखा जाए तो हाली में खबरे आ रही थी कि सल्मान खान शेरा के लड़के को फिल्मों में जल्द ही लॉंच करने वाले हैं अब देखना ये होगा क्या सच में भाई जान अपने प्यारे शेरा के बेटे को लॉंच करते हैं या नहीं वहीं बात करें सलमान के प्रोफेशनल फ्रंट की तो वो जल्द ही रैमिर जुसूजा के डारेक्शन में बनी फिल्म रेस थ्री में नज़राने वाले हैं इस फिल्म में उनके साथ जैकिंग फर्नेंडेस, अनिल कपूर, बॉवी द्योर, डेजी शा, साकिप सलीम और फ्रेडी दारूवाला नज़राएंगे ये फिल्म 15 जून को ठेटस पर दस्टक देगी आपको हमारी इस स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट करके बताना मत भूलेगा और बॉलिवर से जड़ी खबरों के लिए देखते रही एनमेफ न्यूस